नमस्कार आप देख रहे हैं बिस्तक की खास पेशकर्ष मैं हूर रजद देवगन आज एक बेहद ही खास मेमान हमारे साथ जोड़े हैं सौरब मुखर जी जी हमारे साथ जोड़े हैं जानने की कोशिश कर रहे हैं कि 2023 में अगर पैसा बनाना हो तो कौन से ऐसे सेक्टर होंग स्कूल आपने पढ़ाई किये हैं और आप इतने बड़े फंड मैनेजर बने हो इंडिया में पर मेरा सवाल ये कि सर ये एकॉनमिक्स की पढ़ाई करने के बाद मार्केट की तरफ रुख कैसे हुआ आपकी अभी तक की थोड़ी सी जर्नी के बारे में अगर आप बता दें कि नॉर्मल इंडियन फैमिली की जर्नी है दिली में कुलकाता में पैदा हुआ दिली में बड़ा हुआ था जब हम 14 के थे माबाप UK माईगरेट कर गए वहां पे लंडन के सबब्स में नौकरी किया 16 साल की उमर से नौकरी किया स्कूल भी जाते थे और करते-करते जैसे में किताबे काफी आसाल लगी तो सुबह शाम का जो जर्नी का कम्यूट था वर्फ का ट्रेंड में पढ़ ली और तीन साल बाद करने के बाहें नौकरी मिल लंडन में अधर वो थावसंट्री नुवेंबर तो बीस साल होने को आ रहे हैं वीस साल से यही कर रहे हैं कर रहे ह पर सर आपका जो investment style है that is coffee can investing बहुत प्रचलित है एक बार आप प्लीज उस पे बताएं कि what is this method all about और इसमें से shares की identification कैसे की जाती है यह हमारा खुद का style नहीं होगा मैं अब बोलना कि हमारा style है फ्लाद दरत होगा रॉब कर भी नाम के अमेरिकन इंवेस्टर थे उन्होंने 1983 में पेपर लिखा था coffee can investing और कोई भी गूगल पर जाके लिखे रॉब कर भी coffee can investing वो चार पेज का बहुत सिंपल सा पेपर हो आपको मिल जाएगा उस पर उन्होंने समझाया था कि एक दरजन अच्छे stocks लीजिए एक दरजन अच्छे stocks लीजिए और उन्हें बैठे रहे खरीज़ेगे आउमत बेचिए गमत अच्छे stocks बैठे रहे और अगर बहुत अरसे बात अब वो stocks की portfolio खोलोगे आप देखोंगे आपका खूब सारा पैसा बन गया यह इंसाइट बहुत सिंपल है बहुत करने के जरूबत नहीं है अब खरीजा बेची की दरकार में है अच्छे stocks लेके बहुत दिनों के लिए बैठ जाना है इसी concept को में इंडिया के लिए तो आपको दो ही चीज़े देखनी है return on capital employed मतलब company की operating profit divided by मालिक ने कितना पैसा लगाया उस company में और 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 उसी 15 के उपर आनी चाहिए consistently over a 10-year period प्रती वर्ष 15 के उपर आनी चाहिए और साथी साथ revenue growth डबल डिजिट्स में होनी चाहिए दस साल लगातार अगर यह दो टेस्ट पास हैं आप स्टॉक को खरी दिये और कम से कम दस साल लेके बैठ जाए यह हमने दो लगातार किताब हो और आज बहुता है कि इतना सिंपल स्टाइल से इतना पैसा बन सकता है वही हकीकत है निवेश में जो सिंपल होता है वह सबसे एक्टिव होता है धैरीया का बहुत-बड़ा रोल है पैसें इन्लश घ्र सब वो इंडिया में मोटा कमाता है बस ही हूंब करना और पेशिंस से किसी स्टॉक को होल करना यही तो दो मुश्किल काम है शेर बजार में जो होते नहीं है बहुत सेंपल सी चीज़ है लेकिन वो होती नहीं है और वो सर्फ 2022 में जब यह साल शुरू होगा था तो उसके बाद तो जो हिच्छोले देखे थे शेयर मारकेट में सब की हाले टाइड थी अभी तक मिट्काप प्रपोलियो में वह अभी तक ब्लीड कर रहे हैं साल होते होते हमारे मारकेट सुगे विदेशी मारकेट अभी तक नहीं छुपाए है तो क्या यह ट्रेंड अभी आपको लगता है कि गोईंग पॉवड ऐसे ही कॉंटिनी होता हुआ नजर आए कि मैं ओनिस्टी मार्केट लेवल पर ज्यादा सोचता नहीं हूँ किसी का भी दिमाद चलता नहीं कि market कहां जाएगी जीरो फोकुच हमारा market के उपर रिजन फॉर डैट इस हमारे देश में पर फोकस करके पैसा बनता नहीं है विए मार्केट के अंदर काफी इनेफिशन्सी है काफी कॉरॉप्ट कंपणी भी है मार्केट के अंदर और कुछ ऐसे गिनेचलों कंपणी है जो एक्चुली बाहूबली है शांदार कंपणी है वर प्रमोटर जी वेलकुल मूब बंद जाता है और जो अच्छी कंपणी का प्रमोटर अनियूजर बिलेनेर जो बोलते हैं उसको चुप-चाप शांती से घर में बैठके पैसे चापता है आपके मेरे लिए तो मार्केट के उपर फोकस करके आप क्या होगा आप गलत कंपनी के उपर की तरह खिट जाओगे जो क् करते हैं उनको फरेंजिक अकाउंटिंग के माध्य हम से बाहर कर दिया जाए परेंजिक अकाउंटिंग करना ट्रिवियल तो नहीं है बड़ उत्रा मुश्किल भी नहीं हमारी किताब डायमेंड जिंदे डश्ट में लास्ट यह हमने समझाय था कैस कैसे साधारन टेस्ट के तो इस तो इस ही प्राइसे कंपनी की प्राइस कंपनी की प्राइसे कंपरेशन के मुकाबले बीस तीस चालश प्रतिछत ज्यादा हो हो है तो इसी प्रकार सब्सक्राइब कर दिया है कोई भी इंडिया में नए बच्चे का माबाप हो वो निसले का ही प्रोड़क्ट देते हैं यह नहीं बोलते आपको मेरे को करने की इच्छा है कोई ऐसा सोगता नहीं है कि इसले की आपकर सब्सक्राइब करें इस नए बच्चों की फैक्टरी बनाई जाती है और हम नेश्व मेरे माबाप का निवेश है मेरा खुटका निवेश है यह सिंपल शैली जो है निवेश की यह हमारे ख्याल सेंडिया में लाबदायक है, रादे दांग मार्केट कहा जा रहा है। इसलिए हम मार्केट के बर जादा दिमाग नहीं खपा थे हैं। 2022 में कहा किया मार्केट, वनेशलिए में को जादा ख़बर नहीं है। अमेरीक अपने पॉर्ट्फोलियू के बारे में को भी ख़बा है। पर यह वाले मार्केट अभी आपको लग कैसे रही है क्या वही कंजम्शन लेड ग्रोथ अभी भी देखने को मिलेगी और पॉर्ट्फोलियो अलोकेशन करना हो स्टॉक मार्केट पे तो विचार थीम जाप विचार दर सेक्टर विच्टर विच्ट विच्ट विच्टिंग हुग सपनि आपको नलायक यह गानघ से काम किया है अच्छी अक्वाई है को इसक्टर के अंदर हीर जवाराथ मिलते हैं और सेक्टर के लुग करें तो इसक्रणों के उपर तो बेहतर हो करने से इंदिया में कूप सारा फायदा होता है और एक वज़ा है जिससे सेक्टर के उपर मैं फोकस नहीं करता हूँ अगर हम लास्ट बारा महिना देखे तो प्यास्यू बैंक्स अच्छा भागी है अब आप समझ सकते क्या होगा अब सारे रीटेल इंवेस्टर प्यास्यू बैंक्स में घुसेंगे प्यास्यू बैंक्स का जो नीव है प्यास्यू बैंक्स की वहीं पर कंजोरी है अज़ेशा की वज़ाएं कंट्री नहीं है इंवेस्टर की खुद ना समझी है इसलिए लोग सुझाता रहता है कि आपको निवेश करना है मार्केट के उपर फोकस मत कीजिए सेक्टर के उपर मत कीजिए सीखी अपने आपको सिखाईए स्टॉक लेवल इंवेस्टिंग कैसे की जाए हमारी किताब डायमेंट्स पब्लिक को सिखाने के लिए लब है किसी भी वेबसाइट या दुकान पो चले जाएं हमारे वेबसा में और जो पॉजिटिव एस्पेक्ट अच्छी कंपनी को कैसे उसके उपर भी हमारे वेबसाइट में बहुत सारे नोट्स और बहुत सारे रभी ना रहे है यह जमाने में जो सीखेगा इस इंडिया में आपको सिखाएगा स्टॉक इंडिया में कमाएगा लेकिन अभी आप जो आप बात कर रहे थे पैसा तो वहीं बना इस साल इस साल बजार इतना सर्प्राइस कर रहा है और ऐसे ऐसी चीजें होती देखी जो बहुत समय से नहीं देखी थी आमिन वैसे कि इस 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 बार हुआ है पीस्यू बैंक्स रिलेटिवली प्राइवेट बैंक्स के मुकाबले बहुत तेजी से भाग गए दिखी है वहारे जो लास्ट मैप 14 साल इंडिया में रहा हूं जो इनफिशन्ट है जो कमजोर है जो कुराप्ट है इन लॉट अप इन दो चीज़े एक ही कंपनी मिलती है इसे कंपनी धुल के निकल जाते हैं दो तीन साल है जैसे आप यह बैंक का उधारन लीजिए लोगों को लोगों को उल्पे सीधे नंबर लिखाए अम जैसे लोग नंबर देखके बोले इसमें तो कोई लॉजिक ही नहीं है नंबर स्काइब इन फिर इन वानियर वानियर के तीन महीने में दे लॉस 90 परसंट अब दाइन सब्सक्राइब करें आपके दर्शकों को शाइद आएल एफस भी आदोगा इंडिया में ऐसे कई कंपनी होते हैं और इंट्रस्ट्रक्टर में मैंने को याद है एक पूरी जेनरेशन अब कंपनीज थी जो आज 95-97 परसंट डाउन है इंड्यां की सीख हैं इंडिया की हमारी कंपनी में पैसा लगा होगे तो आपका पैसा तो यकीनन मैं आपको गैरेंटी से बोल सकता हूं पर इतना बोल सकता हूं जहां पर को कमजोरी दिखती है नंबर में शरारत दिखती है तो वहां पर निश्चित आता है कब आता है उसका टाइमिंग हम करने से पैसा गायब होने वाली बात कहरें आप यह तो आए उसमें वैसी सूपरा साफ हो गया यह हुआ कि आभी तक तो किसी को यह समझ में आहीं नहीं कि पर नाइनटी पर संट ने आपको कुछ भी नहीं कमा करेंगे जीरो नाइनटी पर से आपकी कोई हमाई कोई लिए वह वह बीस साल से जम्य होगी लेकिन नाइनटी परसंट केसे में आपका कमाना नामुम्किन है वही रेशियो आइपियो पर भी लागू है तो दस में से नौ आइपियो डड़ होंगे ऑविसली ब्रोकर उनको उच्छा लेगा मीडिया में उनको मीडिया में उनको हाइप जनेरेट की जाएगी आपको सोशल मीडिया में कहीं जगा से टिपण ही मिलेगी कि इस पर निज नौ की बात करें तो साल में एक या दूही ख्लासिक आते हैं एक या दूही पिक्चर ऐसे आते जिनका जिकर आज से 20 साल बात भी किया जाएगा बट उसके बावजूद नोविल्टी का लाइफ में लोगों को लाइफ में बहुत प्रभाविद करती है लोगों की खोज रह लोगों को नौविल्टी चाहिए ब्रोकर और कंपनी का मालिक उसका पाथ पाइदा उठाके इंवेस्टर को भूट लोता है अभी जिस तरह कि क्या मूड मौहल है अभी हर तरफ को लेकर बहुत मूड नेगेटिव है तो यह कैसे करें कि वेदर इस वाल्यू जोन जहां पर खरेदारी करनी शुरू कर देनी चाहिए या फिर अभी क्रेक्शन और डीप होगी आपका नजरिया आपका नजरिया आइट बोला प्रिष्सेटर वाली बात करें लगता है अब इसे तरह आपका निजरा आज जो अच्छे आई टी कंपनी थे अब रहे और एक दो सूर्मा है इस नो बहुत बहुद है हमारा निवेश पीसियस में और कुछ तक इंफोसिस में है और TCS में काफी सालों से हैं इंफोसिस में हाली बना है और ये कंपनी एक साल पहले भी अच्छा कर रहे थे दस साल पहले भी जाहें रहें जी अच्छा कर रहे थे इंफाक्ट I think if you go back even 20 years both were doing well and it's highly unlikely that anything is happening in the world which will make any other Indian IT company allow which will allow any other IT company to compete with TCS जो सूर्मा है जो वही सुद्रिण रहेगा उसकी comparative वर्वांति जिनकी बहुत स्ट्रॉण है तो लोगों को कुछ जैसे कपड़ों का फैशन आता है लोगों को रखता है है लेकिन सब्सक्राइब को पता है कि आप स्टॉक्स पर डिरेक्ली बात तो करोगे नियों सेक्टर पर आपने बिल्कुली बोल रहे हैं कि सेक्टर देखने नहीं है लेकिन वह जो पूरा हमारा स्मॉल कैप पूर्फिलियो इसके लिए और मिट कैप पूर्फिलियो के नाम है राइजिंग जाएंट्स वो भी आपको वेब्साइट में फ्ली आप चार्ज जाएगा और कंसिस्टेंट कंपॉंटर इजा फ्लैक्षिप प्रड़क्ट जैसे आप बोल रहे थे तो जिसमें करीवन आथ हजार नौह जार को लगा है वो भी आपको बिल्ग जाएगा बट नन अफ इस पोर्फोलियों में फटाफट कमाना है लास्ट बारा महीने में नन फीस पोर्फ भूलत बहुत दुक्ष है रुखेशने के सामने पड़ेगा जो इंसान मौनता है लौक्र इस्ट कुए है सवाल कर record पूसे समझदारी से California कंप़़नी के कैपिटल को अलो्केट कर गडहां आ्लोकेटे कर रहा है और पिर सवाल जब में मार्केट में जाता हूं दुकान में जाता हूं यह कंपनी बाहुबली प्रकार दूसरे कंपनी के मुकाबले 20-30-40% एक्स्ट्रा प्राइस चार्ज कर रहा है तीनों सवाल पर टिक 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 आता है इंवेस्टर पैसा लगाता है स्टॉक प्राइस चली या ना चली वह इंडिया निरेष में बाशोन मैं कहला रहां जाता है उप्लोप बहुत बohat शुक्री आपने सब्सक्राइब करें के लिए अपना प्रेशिए स्ट्व बहुत बहुत हbeiter का कोई रहा हुं एक हैंक्या यंजया की सठी मिए अनुप मेरी इ leap झाल झाल